So hello friends, welcome to the new video of market trader. दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Nifty, Banknifty और फिन Nifty के बारे में कि कल के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट हमें यहाँ पर किस तरीके से कामकाज करता हुआ दिखाई पड़ सकता है। दोस्तों अगर आज के दिन की बात करें तो मॉर्निंग में हमको मार्केट में एक हल्की फुल्की गैप अप ओपनिंग देखने को मिली थी। गैप अप ओपनिंग हमको किस रीजन से मिली थी? क्योंकि यूएस मार्केट में एक अच्छा खासा आज के दिन पे हमें क्या देखने को मिला, हमें यूएस मार्केट में आज के दिन पे एक अच्छा खासा एक मतलब रन अप देखने को मिला था। लास्ट दिन की मैं बात कर रहा हूँ, जो मार्केट में क्लोजिंग डे था, अभी ओपन हो रहा है तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो ये तो खैर हमारा, चलो पहले इसी की बात कर लेते हैं। हमारे मार्केट के सेक्टर हैं, कौन कौन से सेक्टर थे जो आज मार्केट को गिराने में नंबर वन थे और कौन कौन से ऐसे थे जो मार्केट को स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहे थे। सबसे पहले आज आप देखोगे Nifty ऑटो, ऑटो सेक्टर में आज एक बहुत बड़ी गिरावट हमको देखने को मिली है। Nifty रियलिटी अगर आप देखोगे चार परसेंट के आसपास गिरावट है। Nifty ऑटो साढ़े तीन परसेंट के आसपास की गिरावट है। बजाज ऑटो जो इसका सबसे बड़ा स्टॉक है उसमें करीबन पंद्रह परसेंट की गिरावट हमको यहाँ पर देखने को मिली। और इन टर्म्स ऑफ अगर पॉइंट्स की बात करोगे तो पंद्रह सौ पॉइंट की गिरावट बजाज ऑटो में देखने को मिली। और गिराने वाला था Nifty कंजप्शन, Nifty मिड, इसका वेटेज इतना है नहीं, Nifty मिड कैप। और उठाने की अगर हम बात करें तो कौन मार्केट को थोड़ा सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा था, वो था IT sector. One and only IT sector एक परसेंट की तेजी दिखा रहा था। अदरवाइज बैंक ले लो, Nifty फार्मा ले लो, प्राइवेट बैंक्स ले लो, oil and gas, metal, everything was falling today. अब अगर हम बात करें यहाँ पर दोस्तों की वर्ल्ड मार्केट से क्या हमको देख संकेत देखने को मिल रहे हैं कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, इसको एक मिनट ओपन होने दीजिए। तो यहाँ पर आ, कल यूएस मार्केट में एक अच्छी खासी तेजी आई थी और उस वजह से हमको एक गैप अप ओपनिंग मार्केट में आज देखने को मिली। लेकिन वो गैप अप ओपनिंग जो है मार्केट ने एकदम से फिजल आउट कर दी। जैसे ही ओपन हुआ वैसे ही दो कैंडल में ही मार्केट ने अपना मैक्सिमम जो फॉल देना था, दो कैंडल में, फर्स्ट दो कैंडल में ही मार्केट ने अपना मैक्सिमम फॉल किया और उसके बाद market totally sideways to bearish तरफ हो गया था। उसके बाद मार्केट ने एक बार भी ट्राई नहीं किया एक बड़ा अपमूव लगाने का। हमने एक ट्रेड लिया था यहाँ पर, इस पॉइंट पर लिया था एक कॉल ऑप्शन, यहाँ तक का मोमेंटम कैप्चर किया, बहुत बढ़िया पॉइंट मिल गए थे क्योंकि प्रीमियम एक्सपायरी थी तो प्रीमियम स्पाइक मार रहे थे तो हम निकल गए थे। इतने Profit हमने लाइव ट्रेडिंग में बुक किया था। नौ बजे, मैं सुबह नौ बजे लाइव आता हूँ और दस बजे के आसपास हमने ट्रेड लिया था। एनीवे यहाँ पर मैं ट्रेड की बात नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ आपको कि यूएस मार्केट में अगर आप देखोगे दोस्तों, मैं वर्ल्ड इंडाइसेस में थोड़ा इसको, ये बहुत टाइम ले रहा है यहाँ पे, हाँ, तो अगर आप देखोगे तो यूएस डाउ जोन्स में एक अच्छी खासी तेजी हमको देखने को मिली थी। नैस्डैक न्यूट्रल था, कुछ बहुत तेजी नहीं थी, बट इस वजह से गैप अप और गैप अप ओपन होते फिजल आउट। अब ये गिरावट क्यों, किस रीजन, किस रीजन से हुई? पहली चीज, Banknifty तो क्यों गिरा? क्योंकि प्राइवेट बैंक गिर रहे थे, एचडीएफसी बैंक गिर रहा था, एक्सिस बैंक गिर रहा था, आईसीआईसीआई बैंक गिर रहा था, तो Banknifty इसलिए गिर रहा था।
सर Nifty में क्यों इतना बड़ा फॉल आया, कितने पॉइंट Nifty गिरा है? अगर आप देखोगे तो करीबन 220 पॉइंट Nifty गिरा है। Nifty में इस क्यों फॉल आया? क्योंकि Banknifty गिरा इसलिए बैंक, बैंकिंग Stocks गिरे इसलिए Banknifty गिरा। एक्चुअली अगर आप देखोगे यहाँ पर तो यह है 25,000 का लेवल। अब जब मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो मार्केट में कई लोगों ने यहाँ पर क्या करके रखा हुआ था, मार्केट में बहुत, एक मिनट ये काम नहीं कर रहा, तो बहुत सारे लोगों ने क्या किया था, लोगों ने यहाँ पर बुलिश साइड की पोजीशन बना ली थी मार्केट में 25,000 पे और आपका 24,950 पे। मैं उस टाइम पे लाइव मार्केट जब लाइव Trading कर रहे थे हम, तो हम एग्जैक्टली डेटा को भी पढ़ रहे थे, और 24,900 इन तीन स्ट्राइक प्राइस पर इतने ज़्यादा पुट सेलर बैठे हुए थे जिसकी कोई हद नहीं है। मतलब बहुत हैवी क्वांटिटी लोगों ने पुट सेलिंग कर रखी थी या कह लो बाइंग कर रखी थी, बायर्स बैठे हुए थे 25,000, 24,950 पे और 24,900 पे। अब हुआ क्या, जैसे मार्केट ने 25,000 का लेवल ब्रेक डाउन किया, फिर आया मार्केट का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल जो कि था 24,950। जो भी लोग 25,000 में बैठे हुए थे ऑप्शन सेल करके, पुट सेल करके या बाई करके, वो 24,950 पे शिफ्ट हो गए। और उसके बाद मार्केट ने क्या किया, एक यहाँ पर गिरावट दिखानी शुरू करी ये कैंडल में, तो लोग पैनिक हो गए। जो भी लोग पुट सेल करके बैठे हुए थे, कॉल बाय करके बैठे हुए थे, इमीडिएटली उन्होंने क्या किया, अपनी जो लॉन्ग पोजीशन थी उनको अनवाइंड किया। तो इसको हम अब एक आपने सुना होगा बहुत सारे टाइम पे लोग बात करते हैं लॉन्ग अनवाइंडिंग। क्या होती है long unwinding? This is the real long unwinding, यानी कि लोगों ने लॉन्ग की पोजीशन बना रखी थी, लेकिन इमीडिएटली मार्केट में शार्प फॉल आया और उस शार्प फॉल की वजह से क्या हुआ, मार्केट में एक ब्रेकडाउन हमको देखने को मिला। तो इस वजह से है Nifty में फॉल आया और उसके बाद मार्केट जब जैसे ही सब पोजीशन एग्जिट हो गई, उसके बाद मार्केट में फिर साइडवेज मोमेंटम आ गया, फिर धीरे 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 करके जो छोटे छोटे प्रीमियम सेल करते हैं उनकी यहाँ पर संख्या बढ़ने लगी। तो ये था Nifty का एग्जैक्ट फॉल का रीजन। और Banknifty क्यों गिरा? Banknifty इसलिए गिरा क्योंकि यहाँ पर बैंकिंग Stocks गिर रहे थे, राइट। अब हम बात करते हैं Nifty की ट्रेड कहाँ पर करके चलना है, क्योंकि मैंने काफ़ी लंबा स्पीच आपको समझाने में लगा दिया, तो मैं अब ज़्यादा टाइम यहाँ पर वेस्ट करूंगा नहीं। Nifty अगर आप देखोगे दोस्तों तो अपने एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर है। ये इसका कुछ चैनल पैटर्न था, चैनल पैटर्न का इसने आज ब्रेकडाउन दे दिया है। लास्ट टाइम अगर मैं बात करूं डेली टाइम फ्रेम पर, तो मार्केट ने इस जगह पर एक रेजिस्टेंस लिया था, एक सपोर्ट लिया था, और मार्केट जब एक अच्छी खासी रैली देकर ऊपर जा रहा था, आया, डिप लगाया, रिट्रेसमेंट लिया एंड फिर मार्केट ने एक नई रैली स्टार्ट करी थी। अभी क्या हो रहा है, मार्केट इस लेवल से मुझे लगता है मस्ट मार्केट को घूमना चाहिए। इस लेवल से नहीं घूमता है तो फिर मार्केट का जो इंपॉर्टेंट लेवल है घूमने का वो है 24,400 का, चौबीस चार सौ। तो चौबीस चार सौ के बाद चौबीस चार सौ पर भी हमको एक यहाँ पर रिवर्सल देखने को मिल सकता है। तो अभी अगर आप देखोगे Nifty कहाँ है, अभी Nifty है चौबीस सात सौ पचास के आसपास। अब बात करते हैं इंट्राडे लेवल्स की, जहां पर हमें ट्रेड करना है। सीधा सिंपल लेवल्स की बात करूंगा, क्योंकि जो मेन इंपॉर्टेंट मुझे आपको समझाना था वो मैंने आपको समझा दिया। अब देखिए इंपॉर्टेंट लेवल है चौबीस सात सौ पचास का, जो हमारा बाइंग लेवल Nifty में रहने वाला है वो रहेगा चौबीस हजार सात सौ से लेके टू सेवन फिफ्टी, चौबीस सात सौ से लेके चौबीस सात सौ पचास हमारा क्या रहने वाला है दोस्तों, एक डिप बाइंग रेंज Nifty में रहने वाली। I hope कि आप समझे होंगे जो मैंने आपको स्टार्टिंग वीडियो में समझाया कि किस वजह से मार्केट में फॉल आया, क्या रीजन था, तो वो आप I hope कि समझ पाए होंगे। तो ये मार्केट में एक बाइंग रेंज हमारी रहने वाली है, ठीक है, एग्जैक्टली आपका ये लेवल के नियर बाई, ठीक है, क्लियर हो गया। अब हमारा जो दूसरा यहाँ पर मार्केट में एक ही बाइंग लेवल रहेगा, जो दूसरा सेलिंग लेवल रहेगा that will be twenty four thousand six hundred ninety. अगर मार्केट इस लेवल का ब्रेकडाउन करता है, या 690 कह लो या 680 कह लो या 670 कह लो, 10-20 पॉइंट ऊपर नीचे चलता है मार्केट में, तो यानी कि इस लेवल का अगर Nifty ब्रेकडाउन देता है तो हम मैंने आपको क्या बताया, नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा मार्केट का निकल कर आ रहा है Nifty का, नेक्स्ट सपोर्ट Nifty का निकल कर आ रहा है चौबीस चार सौ अस्सी कह लो, चौबीस चार सौ पचासी, चौबीस पाँच सौ ही कह लो, चलो मोटा मोटा चौबीस पाँच सौ ही आप कह लो। तो हमको क्या मिलेगा, हमको एक बहुत अच्छी रेंज सेल साइड करने के लिए मिल सकती है Nifty में, काफ़ी प्यारी रेंज मिल सकती है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, एक सेलिंग लेवल और एक बाइंग लेवल Nifty का निकल कर आया। Banknifty की बात करते हैं दोस्तों डेली टाइम फ्रेम पर। आ, Banknifty को गिराने में आज H D F C bank, Axis bank, Kotak bank, I C I C I bank थोड़ा थोड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन सबने दिया। अगर आप देखोगे तो ये इसका जो है चैनल पैटर्न की लोअर ट्रेंड लाइन है, बिल्कुल वहीं पर ही आके ये आज, वहां पर तो नहीं बट उसके थोड़ा ऊपर इसने क्लोजिंग दी है। तो अभी बड़े टाइम फ्रेम पर तो कुछ खास है नहीं समझने सीखने के लिए, क्योंकि डेली हम बात कर रहे हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है, तो उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो दोस्तों अगर Banknifty की हम बात करें तो ये Banknifty का कहीं ना कहीं एक डिप बाइंग सपोर्ट लेवल हमको दिखाई पड़ रहा है, वो लेवल आपका 51,100 का, इक्यावन एक सौ, fifty one thousand one hundred का। तो ये कहाँ पर निकल कर आता है, ये वाला निकल कर आता है आपका यहाँ पर। या आप इसको इस तरीके से देख सकते हो कि fifty one, fifty one thousand से लेके to fifty one thousand one hundred, ये जो 100 पॉइंट की रेंज रहेगी, ये वाली रेंज, ये हमारे लिए क्या करेगी, एज अ बाइंग रेंज की तरह काम करने वाली है Banknifty में। क्लियर है। हमारे पास Banknifty में भी एक ही लेवल निकल कर आ रहा है, Nifty में भी एक ही बाइंग लेवल निकल कर आ रहा है। वो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि मार्केट में एक बड़ा डिक्लाइन हमको आज देखने को मिला है। गॉट it. तो ये हो गया हमारा बाइंग साइड का लेवल। सेलिंग की अगर मैं बात करूं Banknifty में तो वो दो निकल कर आ रहे हैं। पहला जो लेवल होगा वो होगा 51,600 का, जो कि आपका एज अ रेजिस्टेंस की तरह Banknifty में यहाँ पर काम करने वाला है। अगर in case market gap up opening देता है, जिसके चांसेस मुझे लग रहे हैं क्योंकि मार्केट ने आज एक काफ़ी सीवियर डिक्लाइन दिया है, तो हाई चांस है या तो गैप अप ओपन हो या पहली कैंडल में यहाँ पर टच कर दे मार्केट, ऐसा कुछ होता है और फिर रेजिस्टेंस लेने लगता है, तो एक सेलिंग का इंट्राडे ट्रेड मिल सकता है। ये नहीं कि आप पोजिशनल उसको पुट लेके जा रहे हो, ऐसा नहीं। इंट्राडे में मान लो यहाँ पर आया मार्केट, अब थोड़ा बहुत नीचे आया, अपना Profit बुक करो, निकलो बाहर, क्यों फिर मार्केट को बार बार देखना है ना। ये थोड़ी ना कि यार गिरता रहेगा, भाई ने बोला है तो यहाँ से गिरेगा। मैंने ये थोड़ी बोला है कि भाई दिन भर उसके नीचे गिरता रहेगा। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आया रजिस्टेंस ले रहा है, आपने तुमने 50-40 पॉइंट बुक करे, निकलो बाहर, हो तो गया ट्रेड। यही तो होता है Trading, इंट्राडे का मतलब ही यही है। ये थोड़ी ना है कि पूरे दिन भर होल्ड करो, मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाई फिर उड़ा दिया सारा Profit, ऐसा नहीं करना, गलती नहीं करनी है वाली। गॉट it, I hope कि आप समझ रहे होंगे। नाउ <laughs> दूसरा जो लेवल रहने वाला है Banknifty का 50,900 के नीचे निकलेगा जब, तो 50,900 यानी कि आपका ये लेवल, अगर Banknifty इस 50,900 के लेवल का ब्रेकडाउन देता है that means अपने चैनल पैटर्न का इसने जो कर रहा था इसका ब्रेकडाउन तो दे ही दिया, और उसके बाद ये जो यहाँ पर सपोर्ट की तरह काम कर रहा था ये वाला लेवल इसके नीचे भी निकल रहा है, तो 50,900 के नीचे हम सेलिंग करके देख सकते हैं। गॉट it? इतना I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों I hope कि आपको video अच्छी लग रही होगी। video अच्छी लग रही तो video को लाइक करो, चैनल पे पहली बार हो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि आपको ताकि ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन यहाँ पर दोस्तों टाइम पर मिल सके। तो अब ये मैंने Banknifty की बात करी, मैं कुछ और बता रहा था आपको यार। हाँ ये मैं बता रहा था, ये हमारा TELEGRAM CHANNEL है Market Trader ऑफिशियल नाम से, लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर मैं मार्केट में आपको अपडेट करता रहता हूँ टाइम टू टाइम कि कौन से लेवल हैं। कभी कभी थोड़ा डिले हो जाता है क्योंकि लाइव में रहता हूँ मैं, सो that's the reason. आप फॉलो कर सकते हो। यहाँ पर मैंने कुछ Stocks दिए थे कल परसों कुछ दिन पहले, तो उनमें काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम हमको देखने को मिला है। आज तो मार्केट गिरा है तो स्टॉक भी नीचे आ गए होंगे, ऐसे थोड़ी ना कि ऊपर ही भागते रहेंगे। मार्केट का काम है अप डाउन अप डाउन करना। हाँ अभी हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर फिन Nifty के बारे में कि फिन Nifty में क्या यहाँ पर देखने को हमें मिल सकता है। सो, ये है दोस्तों आपका फिन Nifty का daily time frame. Daily time frame पर अगर आप देखोगे तो फिन Nifty भी कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, अपने चैनल पैटर्न की लोअर ट्रेंड लाइन के आसपास तो आ ही गया ऑलमोस्ट, है ना, हमको दिखाई पड़ रहा है। देखो जूम करके दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए ऑलमोस्ट इसके आसपास आ चुका है। तो अब क्या करते हैं, पहले वन आवर के टाइम फ्रेम पर चलते हैं, थोड़ा प्राइस एक्शन समझते हैं। और आप देखोगे चैनल पैटर्न बन रहा था, इसका भी ब्रेक डाउन दे दिया तो इसको मैं हटा दूँ, इसकी इतनी इंपॉर्टेंस रह नहीं गई है मार्केट में। तो और छोटे टाइम फ्रेम पर चलते हैं, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो अब फिन Nifty की बात आती है तो कहाँ पर ट्रेड करना है। फिन Nifty के लिए जो बेस्ट वैल्यू बाइंग लेवल हो सकता है दोस्तों वो क्या हो सकता है, वो हो सकता है twenty three thousand five hundred, तेईस हज़ार पाँच सौ, तेईस हज़ार पाँच सौ अगर फिन Nifty इस पर्टिकुलर लेवल पर क्या करता है, इस पर्टिकुलर लेवल पर अगर मार्केट सपोर्ट लेने का ट्राई करता है तो हम यहाँ पर बाइंग के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि एक काफ़ी अच्छा खासा इंपॉर्टेंट लेवल ये दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि मार्केट ने मल्टीपल टाइम इन लेवल्स पर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का कार्यक्रम किया हुआ है। तो ये लेवल हमारे लिए as a dip buying level की तरह काम करने वाला है। दूसरा दोस्तों अगर मैं बताऊं तो वो हमारे लिए रहने वाला है twenty three thousand four hundred sixty, तेईस हज़ार चार सौ साठ। तेईस हज़ार चार सौ साठ कहाँ पर है आपका, वो आपका निकल कर आता है मे बी तेईस चार सौ साठ, नहीं सेलिंग यहाँ नहीं करेंगे क्योंकि नीचे सपोर्ट है तो फिर रिवर्सल मार देगा तो फिर लॉस होने के चांसेस हैं। तो ठीक है, एक बाइंग लेवल रहा और जो दूसरा सेलिंग लेवल रहेगा तुम्हारा वो रहेगा twenty three thousand seven hundred fifty, तेईस सात सौ पचास, और तेईस सात सौ पचास आपका कहीं इधर के आसपास निकल कर आता है। तो इस लेवल के आसपास अगर मैं फिन Nifty, क्योंकि हाई चांस है मार्केट ने आज एक सीवियर डिक्लाइन दिया है तो कल सुबह एक गैप अप ओपन हो सकता है, तो रेजिस्टेंस लेगा, तो मार्केट में हम यहाँ पर एक छोटा इंट्राडे ट्रेड सेलिंग के लिए लिया, Profit बुक किया और निकल लिए। इस तरीके से मार्केट में ट्रेड अपना प्लान कर सकते हैं। दोस्तों I hope कि video अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी तो video को लाइक करना, चैनल पर पहली बार और सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। Thank you so much for watching दोस्तों, thank you so much. आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मैटर करता है।